नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Prince Education Point पर। तो साथियों कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो साथियों SSC CHSL के फॉर्म अप्लाई जो है इस टाइम चल रहे हैं, एक दो दिन रह गया, यानी कि पंद्रह दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। अगर किसी भी कैंडिडेट ने अप्लाई नहीं किया है तो वो अभी अप्लाई कर सकता है। और साथियों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि SSC CHSL के एग्जाम के लिए टॉप स्कोरिंग टॉपिक्स क्या क्या रह सकते हैं। कि मान लो अगर आप इन सभी एग्जाम जो मैं टॉपिक आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आप इन सभी टॉपिक्स को पढ़ के जाते हो तो मैं मानता हूं आपका हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम जो है इस बार क्लियर हो जाएगा। अगर आप इन सभी टॉपिक्स को मैं बताने वाला हूँ, इन सभी टॉपिक्स को अगर आप कर, कवर करके जाते हैं तो मैं मानता हूँ कि आपका हंड्रेड परसेंट मैं मानता हूँ आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। सो प्लीज़ आप वीडियो के साथ एंड तक बनी रहिएगा। उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं, अगर आप ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लें, ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना देरी के। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, देखिए आपका जो टॉपिक यानी कि सब्जेक्ट जो है आपके बात कर लेते हैं वो है आपका इंग्लिश। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंग्लिश के बारे में। देखिए इंग्लिश के बारे में हम बात करते हैं तो इंग्लिश के बारे में बात करें तो देखिए आपको मैं बताना चाहूँगा कि यानी कि एक्टिव एंड पैसिव वॉइस आप देख सकते हैं। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस से आपके दो से लेके तीन क्वेश्चन के बीच हर एग्जाम में पूछे जाते हैं SSC CHSL के एग्जाम में, यानी कि काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं। दो से तीन क्वेश्चन जो है आपके SSC CHSL exam से पूछे जाते हैं। देखिए अब बात कर लेते हैं नरेशन के बारे में, तो नरेशन के भी दो से तीन क्वेश्चन के एवरेज आते हैं। अब बात करें स्पेलिंग एरर के बारे में तो एक से दो क्वेश्चन इसके बीच में आता है स्पेलिंग एरर से, यानी कि आपको मैं बताना चाहूँगा कि स्पेलिंग एरर से एक से लेकर दो क्वेश्चन के बीच आपका स्पेलिंग एरर से हर बार पूछा जाता है। मैं आपको ये सभी टॉपिक्स जो बता रहा हूँ, ये टॉपिक्स अगर आप कवर कर लेंगे तो मैं मानता हूँ हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा, क्योंकि साथियों मैं आपको काफ़ी काफ़ी एनालिसिस करने के बाद ये टॉपिक्स आप सभी के सामने लेके आया हूँ। देखिए अभी बात कर लेते हैं आपके देखिए प्रेपोजिशन के बारे में। देखिए प्रपोजिशन से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि हर बार क्वेश्चन एग्जाम में यानी कि प्रपोजिशन से आता है, तो आप इस टॉपिक को भी कवर कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं देखिए आर्टिकल यानी कि आर्टिकल के बारे में। आर्टिकल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आर्टिकल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कंजक्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ज़्यादातर। अब बात करें एंटोनिम्स और एंटोनिम्स की बात करें तो देखिए एंटोनिम से दो से तीन क्वेश्चन के एवरेज पूछे ही जाते हैं हर एग्जाम में। आ, दो से लेकर तीन क्वेश्चन एंटोनिम सिनोनिम एंटोनिम से पूछे जाते हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस की बात करें तो एक से लेकर दो क्वेश्चन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस का आता है। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स भी दो से लेकर तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ईडियम एंड फ्रेज की बात करें तो एक से लेकर दो क्वेश्चन इसका भी पूछा जाता है ईडियम एंड फ्रेज का। अब मान लो मैं कैंडिडेट आप सभी से एक ही बात कहना चाहूँगा कि ये सभी जो टॉपिक मैंने अभी आपके सामने बताए हैं ये टेन टॉपिक्स हैं, यानी कि दस टॉपिक हैं। अगर आप इंग्लिश में इन सभी दस टॉपिक्स को कवर करके चले जाते हैं तो मैं मानता हूं कि आपका एग्जाम जो है SSC CHSL का एग्जाम जो है वो क्लियर हो जाएगा। एग्जाम में आपकी बताना चाहूँगा कि देखिए प्रिपरेशन के लिए आप कर तो और भी कुछ सकते हैं, लेकिन मैं जो आप टॉपिक बता रहा हूँ वो केवल मैं आपको बता रहा हूँ। मिनिमम अगर आप इन सभी टॉपिक्स को क्लियर करके चले जाएंगे तो आपका एग्जाम जो है क्लियरली हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं देखिए अगले सब्जेक्ट के बारे में। तो देखिए अगला सब्जेक्ट है वो है आपका मैथमेटिक्स के बारे में। मैथमेटिक्स की बात करें, देखिए मैथमेटिक्स, अब मैथमेटिक्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो कि आपका टाइम एंड वर्क से, यानी कि टाइम एंड वर्क से हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दो से लेके तीन भी आ जाते हैं, चार चार क्वेश्चन तक आ जाते हैं। आगे बात कर लेते हैं देखिए आपका प्रॉफिट एंड लॉस से, प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो इससे भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो से तीन क्वेश्चन के बीच एवरेज इससे भी पूछे जाते हैं हर एग्जाम में। आगे बात कर लेते हैं देखिए C I and S I, C I and S I से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर बार। आगे बात कर लेते हैं देखिए रेशियो एंड प्रोपोर्शन से, एंड रेशियो एंड प्रोपोर्शन से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। आ, आगे बात कर लेते हैं देखिए आपका परसेंटेज, परसेंटेज से क्या बात करें तो तीन से लेके पाँच क्वेश्चन के एवरेज आपके परसेंटेज से पूछे जाते हैं SSC CHSL के एग्जाम में। आगे बात कर लेते हैं देखिए आपका देखिए टाइम, टाइम एंड डिस्टेंस, यानी कि समय और दूरी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आ, दो से तीन क्वेश्चन इससे भी पूछे जाते हैं। ट्रिग्नोमेट्री की बात करें तो एक से लेके दो क्वेश्चन इसका भी पूछा जाता है ट्रिग्नोमेट्री का। आगे बात कर लेते हैं देखिए मेंसुरेशन के बारे में। तो देखिए अगर आप मेंसुरेशन को भी कवर करके जाते हैं तो मेंसुरेशन से भी एक दो, दो एक या दो क्वेश्चन आता है हर एग्जाम में। अब देखिए मैं बता देता हूँ आप सभी को, देखिए ये जो टेन यानी कि आठ टॉपिक्स हैं आप देख सकते हैं, यानी कि मैथमेटिक्स में मान लो आप आठ टॉपिक्स ये वाले जो मैंने अभी आपको बताई ये वाले, ये सभी जो टॉपिक्स हैं, अगर मान लो आप इन सभी अब अगर टॉपिक्स को कवर करके चले जाते हो, यानी कि जितने भी मैंने अभी टॉपिक बताए आपको आठ ये टॉपिक जो बताए हैं इनको आप मैथमेटिक्स में कवर करके चले जाते हो तो आपका एग्जाम जो है मैथमेटिक्स हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। आपके मिनिमम मार्क्स की बात करें तो सत्रह से लेके सोलह सत्रह से यानी कि सत्रह मार्क्स के लेके बीस मार्क्स के बीच आ सकते हैं। सत्रह से लेके बीस के बीच आपके मार्क्स आ जाएंगे, सत्रह टू बीस यानी कि सेवनटीन टू ट्वेंटी मार्क्स के बीच आपके एग्जाम में आ जाएंगे अगर आप इन सभी टॉपिक्स को कवर करके चले जाते हैं तो। आगे बात कर लेते हैं देखिए रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन पूछा जाता है मैथमेटिकली, आ, ये देख सकते हैं आप मैथमेटिकली ऑपरेशन से दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर बार। डाइस से एक सौ दो क्वेश्चन पूछा जाता है डाइस से। आ, आगे बात करें देखिए ब्लड रिलेशन से, ब्लड रिलेशन से भी एक से दो क्वेश्चन पूछा जाता है ब्लड रिलेशन से। आगे बात करें देखिए प्रॉब्लम, प्रॉब्लम्स इन एज से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे बात करें देखिए न्यूमेरिकल यानी कि number of number puzzle, number puzzle से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चार से पाँच क्वेश्चन के एवरेज नंबर पजल से पूछे जाते हैं। आगे बात करूँ देखिए स्टेटमेंट एंड काउंसिल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके। आ, और सीरीज की बात करें, सीरीज से भी दो से तीन या चार क्वेश्चन, कभी-कभी एग्जाम में चार चार क्वेश्चन आ जाते हैं, तो आप देख सकते हैं। आ, ये आगे बात करते हैं फिगर से, फिगर एंड क्लासिफिकेशन से बात क्वेश्चन पूछे जाते हैं काफ़ी, और मिरर इमेज से, यानी कि ये नाइन टॉपिक्स हैं आप देख सकते हैं। रीजनिंग में आपके नाइन टॉपिक्स कवर किए हैं मैंने काफ़ी एनालिसिस करने के बाद। अगर आप ये नाइन टॉपिक्स जो मैंने अभी आपको बताए, यानी कि mathematically operations, Dice, blood relation, problem in age और नंबर पजल और आपका स्टेटमेंट एंड काउंसिल और सीरीज एंड आपका फिगर्स, फिगर यानी कि फिगर और आपके क्लासिफिकेशन और मिरर इमेजिंग। अगर आप इन सभी टॉपिक्स को कवर करके चले जाते हैं तो आपके रीजनिंग में 25 में से मैं मानता हूँ आपके 20 के आसपास क्वेश्चन आप सही करके आ जाएंगे। 20 यानी कि 20 तो आप अटेम्प्ट कर ही पाएंगे, यानी कि एवरेज की बात करूँ तो 20 मार्क्स आप इसमें रीजनिंग में आप कवर कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं, देखिए अब आपका क्या होगा जी, मैंने अभी आपको क्या बताया, सबसे पहले आपका मैथमेटिक्स बता दिया, रीजनिंग बता दिया, इंग्लिश बता दिया। अब बात कर लेते हैं थोड़ा जीएस के बारे में चल लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं मानना मैं मैं जानता हूँ सबसे पहले कि देखिए आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को मैंने सबसे फर्स्ट पॉइंट पे लिया है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूँ तो उसमें आपका देखिए आपका फंडामेंटल राइट्स आपको देखिए कवर करके जाने होंगे, फंडामेंटल राइट्स। आगे बात करें सेकंड टॉपिक जो मैंने कवर किया है वो है आपका फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो आपको कवर करके जानी है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ यानी कि संविधान में थे, संविधान में से आपको ये क्वेश्चन कवर करके जाने हैं। और अगला जो यानी कि अटेम्प्ट उसमें जो आपके नंबर ऑफ की बात करें तो इसमें आपका पॉइंट है यानी कि इसे देख सकते हैं आप एडवांसमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, इससे आपको कवर करके जाने हैं क्वेश्चन। और एक है आपका आर्टिकल से क्वेश्चन कवर करके जाने होंगे आपको। पावर ऑफ यानी कि पावर ऑफ प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति की जो शक्ति शक्ति होती है वो आपको कवर करके जानी होंगी। ये सभी टॉपिक्स आपको कवर करके जाने होंगे। Power of vice president, speaker of Lok Sabha, Lok Sabha के सदस्य कौन है, और स्पीकर ऑफ राज्यसभा, ये सभी टॉपिक्स कवर किए जाने होंगे। और आपको शेड्यूल यानी कि ये सभी यानी कि अनुच्छेद और ये आप सब यानी कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से जितने भी मैंने अभी आपको टॉपिक्स बताए हैं इन सभी टॉपिक्स को आपको कवर करके जाना होगा। आगे बात कर लेते हैं देखिए ज्योग्राफी के बारे में। ज्योग्राफी की बात करूँ देखिए साथियों, ज्योग्राफी में आपको कवर करना होगा नेशनल पार्क। आप देख सकते हैं नेशनल पार्क से हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इंपॉर्टेंट जो लेक्स हैं यानी कि लेक्स वगैरह आपको याद तैयार करके ले जानी होगी। इंपॉर्टेंट आएंगे आपके परियोजना वगैरह हैं वो आपको कवर करके जाने होंगे परियोजना। और हेडक्वार्टर्स कवर करके जाने होंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स कवर करके जानी है जो भी आपके इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। और जो डांस वगैरह होते हैं फॉल्क डांस वगैरह जो आपको वो आपको कवर करके जाना होंगे। यानी कि ज्योग्राफी में से आपको इन सभी यानी कि सिक्स टॉपिक हैं, ये देख सकते हैं आप, सिक्स टॉपिक को आपको कवर करके जाना होगा। इन सभी टॉपिक्स को आपको ज्योग्राफी में पढ़ना है, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना, क्योंकि ज्योग्राफी में अगर आप पढ़ना चाहें तो बहुत कुछ है, लेकिन आप इतना भी पढ़ लेंगे तो आपका काम चल जाएगा। आगे बात कर लेते हैं देखिए आपका करंट अफेयर्स के बारे में। तो आपको भी पता है कि यानी कि इस टाइम एग्जाम जो SSC CHSL का एग्जाम हुआ उसमें आपका कोरोना से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया। तो मैं मानता हूँ देखिए आपका जो क्वेश्चन की बात करें तो आपका कोरोना से सबसे पहला करंट अफेयर की बात करूँ तो कोरोना से आपका जो अब के बाद आपके एग्जाम होने वाला है यानी कि 2021 में आपका जो एग्जाम होगा सीएचएसएल का, उसमें देखिए आपका कोरोना वायरस से हंड्रेड परसेंट दो से तीन या चार भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, दो से लेकर चार क्वेश्चन के एवरेज पूछे जा सकते हैं। अब बात करें देखिए अवार्ड से, अवार्ड्स की बात करें तो अवार्ड से यानी कि अवार्ड से भी दो से एक, एक से लेकर दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्पोर्ट्स पर्सन से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बुक्स एंड ऑथर को तैयार करना होगा आपको, और योजनाएं हैं इनको भी कवर करना होगा। और आपका पर, प्रोजेक्ट जो है आपको तैयार करने होगा और आपका कैबिनेट मिनिस्टर। ये टॉपिक्स मैंने अभी आपको बताए। देखिए ये सेवन टॉपिक्स हैं आपको करंट अफेयर्स में आपको कवर करके जाने जरूरी हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। देखिए लास्ट जो टॉपिक मैं नोट नहीं कर पाया, देखिए मुझे याद आ गया लास्ट टॉपिक जो हिस्ट्री में आपका पूछे जाने पूछा जाना चाहिए, हिस्ट्री की बात करूं, हिस्ट्री से आपका जो क्वेश्चन यानी कि टॉपिक पूछा जाना चाहिए वो होना चाहिए आपका। देखिए मध्यकालीन भारत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि आपका बाबर और हुमायूं, यानी कि बाबर और हुमायूं से क्वेश्चन, बाबर और हुमायूं वाला टॉपिक आपको मध्यकालीन से कवर करके जाना होगा, बाबर और हुमायूं आप देख सकते हैं कवर कर देंगे आपको। इन सभी टॉपिक्स को कवर करने जाना होगा मध्यकालीन भारत में से हिस्ट्री में। आगे बात करूँ, देखिए आपका अब क्या रह गया, आधुनिक भारत, आधुनिक काल भारत, उसमें आपको आधुनिक भारत की बात करूँ तो गांधी जी वगैरह से जो टॉपिक्स हैं वो आपको कवर करके जाने होंगे, गांधी जी से क्वेश्चन रिलेटेड आपको कवर करके जाने होगा। इन सभी टॉपिक्स को अगर आप कवर कर लेते हैं तो भाइयों मैं मानता हूं कि आपके देखिए हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा और वन फिफ्टी मार्क्स आप हंड्रेड परसेंट गेन कर पाएंगे, one fifty plus marks, one fifty plus अगर मिनिमम आप इतना क्वेश्चन यानी कि जो भी मैंने आपको टॉपिक्स बताए हैं इन सभी टॉपिक्स को अब अगर आप हंड्रेड परसेंट क्लियरली आप ईमानदारी से आप क्लियर कर लेंगे अपने एग्जाम से पहले, तो आप मैं मानता हूँ कि आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। तो साथियों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो को लाइक अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में ताकि उनको भी इन्फॉर्मेशन मिल सके। और साथियों अगर आप ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच पाए। और साथियों आप ये बताइए कि मैं अगले टॉपिक किस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं। मेरे हिसाब से मैं आपको इस वीडियो में अगली वीडियो जो मेरे हिसाब से जो आने वाली है वो आप बताइएगा, मैं टाइम टेबल के अकॉर्डिंग अगली वीडियो बनाने वाला हूं। और आप एक अगले उससे अगली जो वीडियो होगी वो सिक्सटी डेज में आपको अपना SSC CHSL का एग्जाम किस प्रकार से क्रैक करना चाहिए उसके ऊपर वीडियो आने वाली है। सो आप कमेंट करिएगा मैं सबसे पहले कौन सी वीडियो लेके आऊँ। तो चलिए साथियों इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को एंड करता हूँ। Thank you दोस्तों, have a good day.
ਉੱਤੇ ਦਾਗ ਤੈਲੜੇ ਸਾਡੇ ਛੱਲੇ ਦਾ। ਹੁੰਦੇ।